कभी कभी किसी व्यक्ति पर गुस्सा इसकदर हावी हो जाता है कि वो भूल जाता है कि उसने सड़क पर चल रहे दूसरे सक्ष को कितिना और किस हद तक नुकसान पहुचा दिया है ऐसी रोड रेस की घटनाओं में कई बार बेकसूर लोगों की जाने तक चली जाती है ऐसा ही मामला ब्राजदहानी दिल्ली से सटे गाजियाबाद में देखने को मिला है यहाँ एक कार चालक को मामली सी टकर के बाद इतना गुसा आ गया कि पिडित को अपनी कार के बोनट पर तीन किलोमेटर तक घसीटता रहा पुलिस के मताबिक रमेश सिंग और तरंग जैन की कार एक दूसरे से टकरा गई थी इसके बाद रमेश सिंग गाड़ी से निकले और तरंग जैन को भागने से रोकने के लिए उनकी गाड़ी के सामने जाकर खड़े हो गये लेकिन तरंग जैन ने रमेश सिंग को टककर मार दी और अपनी जान बचाने के लिए रमेश कूद कर उसकी कार के बोनट पर चड़ गया रमेश सिंग कार के बोनट पर लटके हैं ये देखकर भी आरूपी ने गाड़ी नहीं रोकी किसी तरह आसपास राहगिरों ने चालकों को रोका और पेड़ित को बचाया इसके बाद आरूपी को पुलिस के हवाले कर दिया गया है सवाल ये है कि आखिरी निशा किस चीज़ का होता है कि लोग ऐसा करते हैं रास्ट्री अपराद रिकॉर्ड ब्योरों के हालिया आकडों के मताबिक सड़क पर गुस्सा करने के मामले में यूपी सबसे आगे है एंसी आरबी के सालाना अपराद आकडों के अनुसार 2016 में यूपी में कुल 4889 हत्याएं हुई जिन में से करीब 10 प्रतीशत यानि 489 हत्याएं सड़क पर गुस्सा करने के कारन हुई है दिल्चस्प बात ये है कि पूरे देश में 29 राज्चियों हैं और 7 केंदर शाषित प्रदेशों में सड़क पर गुस्सा के चलते हुई हत्याओं की कुलसंख्या 513 थी जिन में से 95 प्रतीशत अकेले यूपी महुई यानि सड़क पर गुस्सा होना और यूपी के लिए एक बड़ी समस्या बन गई है इससे ना सिर्फ लोगों की जाने जा रही है बलकि राज्चे की छवी भी खराब हो रही है इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट करके जरूर बताए